नमस्कार साथियों, मैं पुलकित एक बार फिर से आप सबका आपके अपने परिवार exampur में हार्दिक स्वागत करता हूं। तो exampur करम से क्रांति की ओर। तो साथियों जल्दी से रात के एक बजे आप सबका मैं पुलकित एक बार फिर से स्वागत कर रहा हूं, तो जल्दी से आ जाओ, है ना। गर्दा काट देंगे बिल्कुल। अरे यार विशाल यार थोड़ा तो यार लॉजिक रख लो, है ना। यहाँ पर आप अकेले तो नहीं हो, कुछ आपके साथ आपके सिस्टर्स भी हैं, तो उनका भी ध्यान रखो, ठीक है। हाँ बिल्कुल, अरे टॉपिक वाइज सुबह चल रही है रीजनिंग की, टॉपिक वाइज क्लास सुबह चल रही है, सुबह दस बजे। इस टाइम केवल और केवल एएलपी के प्रैक्टिस क्वेश्चन चल रहे हैं और कुछ नहीं, ठीक है। तो क्वेश्चंस लगवा रहा हूं, टाइम बिना वेस्ट करते हुए। हाँ बिल्कुल, क्वेश्चन आपके सामने आ चुके हैं। पहला क्वेश्चन जल्दी से। भाई दिल तोड़ दिया मैंने, क्या दिल तोड़ा बता तो दो। ओके प्रज्ञा जी सो जाइए। अरे सो जाओ, कोई नहीं, आप तबीयत खराब हो रही है तो सो जाओ, है ना। देखो पता है आपको, आपके सचिन सर भी सोने को कह रहे हैं, उनको बस पानी डाल डाल करके जगाया है, सोने नहीं देना है, है ना। क्वेश्चन करिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से आंसर करो। फैजल भाई पढ़ाई में ध्यान। अरे बिल्कुल यार, एनर्जी अपने में कभी कम नहीं होती है, जबरदस्त होती है। रात के एक बजे भी सुबह के छह बजे की तरह हाल कर सकते हैं हम, है ना। बिल्कुल, गुड मॉर्निंग। चलो आंसर करो पहले क्वेश्चन का, मजा ना आ जाए तो बता देना आज के सेशन में। आज का सेशन बहुत जबरदस्त होने वाला है। तो क्या कह रहा है आपको, इसकी क्या बनानी है, फिगर में वाटर इमेज है, अच्छा मिरर इमेज, तो मिरर बनानी है भैया। मिरर के इधर जो दिख रहा होगा, मिरर के इधर का हिस्सा दिया हुआ इधर बनेगा, तो सर्किल तो यहीं रहेगा। ये वाला जो एरो था ये ऐसे हो जाएगा, और जो ये वाला एरो ऐसे हो जाएगा, और जो इधर कहानी थी वो ऐसे हो जाएगी। तो क्या आ जाएगा ऑप्शन देखो, कौन से ऑप्शन में आ रहा है ये, कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही आंसर। मजा आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अब। बिल्कुल एक बार दबा करके शेयर कर दो सभी साथियों को, है ना, ताकि सब जने ऑनलाइन आ जाएं। और भाई क्रिकेट विकेट में ध्यान कम दिया करो, उनका करियर ऑलरेडी बना हुआ है, है ना। कॉन्ट्रैक्ट ए की लिस्ट जारी हुई है, सात करोड़ पर ईयर, समझ रहे हो, सात करोड़ पर ईयर। अपना भी करियर बना लो, चार पांच लाख पर ईयर तो उठा ही लो कम से कम। चलो आंसर करो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करो जल्दी से, आपके सामने है। इतनी एनर्जी का राज है, आप लोग अगर आप साथ दोगे तो हम पूरी एनर्जी से रह सकते हैं। और अगर आप लोग क्या कहते हैं आलस मार जाओगे ना, ऑनलाइन नहीं आओगे तो हमें भी मजा नहीं आएगा। ये 200-250 मत चलो, कम से कम, कम से कम 500, 500 का टारगेट शेयर करो जल्दी से। 500 का टारगेट है, इसका आंसर करो जल्दी से। अब वर्ग अगर रेखा से संबंधित है तो घन किससे संबंधित होगा? स्क्वायर से, बिंदु से नहीं होगा। Square is related to line, तो cube is related to square. Cube किससे संबंधित होगा? स्क्वायर से। इसका आंसर होगा option number D, option number D, क्योंकि स्क्वायर की हेल्प से ही आप क्यूब बना सकते हो। स्क्वायर है ये, ये स्क्वायर होता है, इसकी हेल्प से तो आप क्यूब बनाओगे, इसकी हेल्प से तो आप क्यूब बनाओगे। और ये लाइन है, लाइन की हेल्प से क्या बनाओगे? स्क्वायर बनाओगे। लाइन की हेल्प से क्या बनाओगे? स्क्वायर बनाओगे। तो आंसर क्या होगा? Option D square. Next question देखते हैं अब जल्दी से। संतोष जी, विराट कोहली से सीखने को मिलता है कैसे मेहनत करते हैं, तो उस मेहनत को करिए। तो सिर्फ मैच देख करके सीख लिया, उसको अप्लाई भी तो करो, है ना, उसको अप्लाई करना है। बिल्कुल राजनाथ जी, शुक्रिया आपका, है ना। और एक बार जल्दी से शेयर कर दो। शिव प्रताप जी पूछ रहे हैं सर जी आप लोग कितने घंटे सोते हो? भाई घंटों का तो नहीं पता, पर सो लेते हैं। पूरी टीम जबरदस्त टीम है। सचिन सर भी आपके क्लास कराते कराते 10-15 मिनट सो लेते हैं, ऐसे ही हम सो लेते हैं। इसका आंसर करो जल्दी से, जल्दी से आंसर करो फटाफट। नींद आ रही है? ऐसे नहीं होता, नींद वींद कुछ नहीं आ रही है। जल्दी से एक बार शेयर लाइक कर दो, है ना। तो क्या कहते हैं, इसका आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही, है ना। क्या होगा वो? Line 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 line, तो लाइन ही आएगी इसमें भी, और एक बड़ी वाली लाइन आएगी, ध्यान रखना बड़ी वाली लाइन। तो ऑप्शन सी आंसर होगा इस क्वेश्चन का भी, इस क्वेश्चन का भी ऑप्शन सी आंसर होगा। बिल्कुल सही प्रियंका सिंह, बढ़िया, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रंजीत जी बिल्कुल ऐसा ही बनेंगे आप, अगर आप ड्यूटी पर भी तैयारी कर रहे हैं तो सही में सल्यूट है भाई आपको, है ना। आप ऐसा ही जरूर बनेंगे, बस तैयारी करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जल्दी से देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, उसका आंसर करना।
कोई बात नहीं, बड़े अच्छी लगी आपकी ये बात सुन करके कि मैच के चक्कर में सबने अपना डाटा खत्म कर लिया और इंडिया हार भी गई। तो भाई स्मिता जी मॉर्निंग में भी आपके ntpc की क्लास चल रही है। प्रियल मैम सुबह दस बजे आपको ntpc की टॉपिक वाइज क्लास करा रहे हैं। अब इस क्वेश्चन का आंसर करो भैया, ALP का प्रैक्टिस सेट आपको करा रहा हूं। नहीं भाई प्रवीण भाई, अगर मैरिड होते तो इस टाइम क्लास नहीं हो रही होती। इसका आंसर करो जल्दी से। क्या कह रहा है आर्ग्यूमेंट? आज रविवार है। आर्ग्यूमेंट क्या कह रहा है? आज रविवार है, ठीक है। अब उसके एजम्पशन पढ़ते हैं। एजम्पशन है कल सोमवार होगा। भैया आज अगर रविवार है तो कल सोमवार होगा, बिल्कुल सही बात है। फिर क्या कह रहा है दूसरा, आज अवकाश है। भैया रविवार है तो अवकाश तो हो गई है ना। वो बात अलग है कि आप लोग मुझे अवकाश नहीं करने देते हो, हमें अवकाश नहीं करने देते हो, लेकिन वैसे तो अवकाश होता है। तो पहला और दूसरा दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अब जल्दी से, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फटाफट आंसर करिए नेक्स्ट क्वेश्चन का। हाँ यार इतने सारे बच्चे हैं अपने, तो जितने भी पढ़ रहे हैं सब अपने ही बच्चे हैं, क्यों दिक्कत कर रहे हो, पढ़ाई करो बस। विशाल जी बिल्कुल आप चिंता ना करें। लोअर पीसीएस की क्लासेस सुबह, अ, दस क्या ग्यारह बजे चलती हैं भाई रीजनिंग की। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, इसका आंसर करिए कि ये इमेज कौन सी इमेज में से बनाई जा सकती है, कौन सी इमेज में एम्बेडेड है ये, फटाफट से आंसर करो। तो देखो ऑप्शन नंबर, देखो जल्दी से ऑप्शन नंबर अगर हम एक ही बात करें तो कुछ ऐसे करके ऐसे करके ऐसे बन रहा है, है ना, और यहां से ऐसे आ रही है और ये ऐसे आ रही है और ये ऐसे आ रही है, है ना। यानी कि ऑप्शन ए क्या होगा, ए फिगर में से आप इसको बना सकते हो, ठीक है ना, बिल्कुल ए फिगर में से आप इसको बना सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option A, option A figure A. Next question देखते हैं आप जल्दी से, जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और एक बार लाइक कर दो यार सभी साथी लोग जल्दी से फटाफट, ताकि आपको भी मजा आए और हमें भी मजा आए पढ़ाने में। ना आकाश बिल्कुल नहीं, इस बार संडे पूरा रेस्ट होगा, कोई मैराथन नहीं होगी। भाई मैं किताब से नहीं पढ़ा रहा हूं, ये आपके जो ALP CBT 1 में पेपर आए थे ना, वो सारे पेपर सॉल्व करा रहा हूं अपने।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिए। क्या कह रहा है? इंडिया, महाराष्ट्र और केरल। भारत, महाराष्ट्र और केरल। तो भैया इंडिया, इंडिया के अंदर महाराष्ट्र और महाराष्ट्र भी होगा और केरल भी होगा। ये आपका इंडिया हो गया, ये आपका महाराष्ट्र हो गया और ये आपका केरला हो गया, केरल हो गया, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो गया इसका? सी करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप जल्दी से। मंटू जी पीडीएफ मिलना शुरू हो जाएगा बहुत ही जल्दी आपको। सुबह तक पढ़ा दो, देखते हैं, मैं तो पढ़ा लूंगा, आप कितना जागते हो। आप लोगों को नींद आने लगेगी अभी थोड़ी देर में, है ना। देख लो वैसे भी कुल 380 बच्चे ऑनलाइन हो, कम से कम 500 होने चाहिए थे तो मजा भी आता। तो 500 आओ जल्दी से। बिल्कुल नमिता जी, जो आप क्लास नहीं कर पाए वो आप संडे पढ़िए आराम से। माता प्रसाद पांडे जी सारी क्लासेस लो यार, है ना। आप सारी क्लासेस लो, रजिस्टर बना लो और बुक वुक सब हटा दो। जितने क्वेश्चन आपके क्लासेस में हो जाएंगे ना, उससे एग्जाम में कुछ बाहर नहीं आने का। अब इसका आंसर करो, A option, B option, C option या डी ऑप्शन। बिल्कुल नवीन कुमार, शादी में सबको बुलाया जाएगा, फिक्र मत करो। और सचिन सर कह रहे हैं उनकी शादी में भी बुला लेंगे, आप फिक्र ना करें। दो चौदह सोलह, दो चौदह सोलह, तीन इक्कीस चौबीस, आठ छप्पन चौसठ और अगला है पाँच पैंतीस इकतालीस। ये दिया गया है ना। देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। दो सत्ते और दो अट्ठे सोलह, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अट्ठे चौबीस, आठ सत्ते छप्पन और अट्ठो अट्ठो चौसठ, आप पाँच सत्ते पैंतीस तो बना, बस पाँच अट्ठे कितना चालीस होना चाहिए था, जो कि नहीं है, तो ये गलत हो गया, यानी कि आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। बिल्कुल यार हंसी मजाक करते हुए पढ़ना चाहिए, रात के एक बज रहे हैं, अगर हंसी मजाक करते हुए नहीं पढ़ोगे तो नींद आने लगेगी, बोरियत छा जाएगी, और ऐसा थोड़ी हो सकता है मैं आपको बोर होने दूं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करो, और इसी के साथ एक बार सभी लोग लाइक कर दो जल्दी से।
कामिनी सिंह जी बताइए आपका आंसर क्वेश्चन क्या था, मैंने पढ़ा नहीं आपका क्वेश्चन अभी तक। प्रियंका कुशवाहा देखते हैं भैया आपका कमेंट भी देखते हैं, है ना। आकाश भाई बिल्कुल नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा, चिंता मत करो। प्रशांत बिल्कुल, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करो जल्दी से। ना ना पागल मत हो, पढ़ाई करो बस, जल्दी से आंसर करो जल्दी से। नहीं आती यार नींद तो उड़ी हुई है, नहीं आती नींद। क्या आ रहा है इसका आंसर? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ रहा है, ऑप्शन सी या ऑप्शन ए? तो देखना एक चीज वो ये कि ये वाली जो लाइन है ना, ये लाइन पूरी जाएगी और अगर ये मिलेगा इस तरीके से तो ये ऐसे करके होगा, ये लाइन कटेगी नहीं, और ये लाइन नहीं कटेगी तो ये आंसर होगा ऑप्शन ए में, ऑप्शन सी नहीं होगा। बस इस चीज का ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। बिल्कुल मेघांता जी कह रहे हैं जितने लोग ऑनलाइन है कम से कम लाइक कर दीजिए। सही बात है यार, एक बार लाइक करना तो बनता है। मुकेश आपको भी नींद नहीं आती, बिल्कुल बढ़िया, फिर पढ़ाई करो, है ना। लेक्चर के बाद पढ़ाई किया करो, ऐसा नहीं है यूट्यूब खोले हुए हो तो कुछ इधर उधर से देखने लगे, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान। आपने प्रश्न दिया, क्वेश्चन पेपर यही दिया था, आपका गलत हो गया था, कोई बात नहीं, आप सही करो। इस क्वेश्चन का आंसर करो जल्दी से। बिल्कुल शानदार, मजा आ जाएगा। कृष्ण यादव जी आपका नाम भी ले लिया, शुक चलो अब सबको पार्टी दे देना जल्दी से, नाम वाम बहुत हो गए, जल्दी आंसर करो इसका। N L J H, N L J H. देखो एक ट्रिक बता रहा हूं याद रखने की, इनकी प्लेस वैल्यू, इनकी प्लेस वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, है ना। मजाक बहुत हो गई, अब काम की बात, आपके काम की बात आप थोड़ा सा सुन लें कि इनकी जो प्लेस वैल्यू है बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जैसे ए को वन कहा जाता है, बी को टू, अगर मैं बात करूं जे को टेन, कैसे याद रखें? इसको याद रखने का तरीका होता है ई जॉटी, ई जे ओ टी वाई। आप इसको पाँच, इसको दस, इसको पंद्रह, इसको बीस और इसको पच्चीस मान सकते हैं। इसके आसपास ही सारे नंबर घूमेंगे तो आप आंसर दे दोगे। जैसे एन की बात करूं, एन ओ से पहले आता है चौदह, एल की बात करूं जे के दो बाद आता है बारह, जे खुद तो दस हो ही गया, और एच कितना हो गया आठ हो गया। हो क्या रहा था minus two, minus two, minus two, तो आठ में से माइनस दो यानी कि कितने बचे छः, छः पर क्या आता है एफ, तो आंसर हो गया आपका एफ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो अब, बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फटाफट से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, <clears throat> मोनिका जी आपका पेपर क्लियर होगा, मेहनत तो आपको करनी है, हमने तो जो बता दिया आपको बस उतना कर दो आप। आप एक एक रजिस्टर बना लो हर सब्जेक्ट का, जितने क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं वो सारे क्वेश्चन उस रजिस्टर में होने चाहिए, चाहे रीजनिंग हो, चाहे मैथ्स हो, चाहे इंग्लिश हो, और वो सारे क्वेश्चन उस रजिस्टर में होंगे तो आप जब पेपर देने जाओगे तो क्वालिफाई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जल्दी से, बताओ इसका आंसर क्या हो गया। देवी प्रसाद भाई पढ़ाई पे ध्यान, प्यार व्यार पे नहीं, है ना। इससे पहले अभी अनुज सर की क्लास चल रही थी, अनुज सर आपको इंग्लिश में पढ़ा ही रहे थे, वो क्या पढ़ाते हैं सर, है ना, तो उनकी क्लास लिया करो वो क्या याद करने के लिए। तो क्या होगा इसका आंसर? फ्लॉक। फ्लॉक का मतलब क्या होता है? झुंड। फ्लॉक, फ्लॉक का मतलब होता है झुंड, ठीक है ना। तो बंच, अगर केले का बहुत सारे केले हैं उसको बंच कहा जाता है, अगर भेड़ बकरी आ गई उनका झुंड आ गया उसको फ्लॉक कहा जाता है। तो ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अरे बुक पढ़ने की जरूरत भी नहीं है, अगर आप नोट्स से ही पढ़ लोगे तो उससे काम हो जाएगा, पर आप तैयारी हर चीज की एक साथ करके चलो, इंग्लिश भी पढ़ो, मैथ्स भी, जीएस भी, साइंस भी, सभी कुछ पढ़ना पड़ेगा तभी पेपर निकलेगा। अब राजकिशोर मौर्य बिल्कुल, विष्णु जी नहीं, क्लास रात भर नहीं चलेगी, क्लास आपकी जब तक क्वेश्चन एंड नहीं होते बस तब तक चलती है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन आईबी के एग्जाम में भी आया था, तो क्वेश्चन सारे रिपीट होंगे, आपको इतनी बार बता दिया भैया टीसीएस एग्जाम करा रही है, टीसीएस के पास भी कहीं ना कहीं तो क्वेश्चंस की लिमिट होगी, क्वेश्चंस की लिमिट होगी। अब वो लिमिट जब पूरी हो जाती है तो क्वेश्चन तो रिपीट होना बनता है। तो यही ALP में आया था, यही आपके इसमें आया है, और यही आपके ntpc वगैरह में आएगा। टीसीएस वाली मैथ सुबह सात बजे अभिनंदन सर कराते हैं। इसका आंसर करो जल्दी से। अच्छा, आप में से कितने दोस्त, कितने साथी टेक्निकल भी हैं जो जूनियर इंजीनियर की तैयारी कर रहे हैं, ntpc की नहीं, ntpc के साथ साथ, वो भी बताएँ एक बार। क्या कह रहा है? सम ईगल्स आर काइट, कुछ सभी बाज। ध्यान दो एक सेकेंड, ध्यान देने की बात यह है, जो हिंदी है उसमें गलत लिखा हुआ है, हिंदी में गलत लिखा हुआ है, वहां पर कुछ आएगा, जो सब लिखा है वहां कुछ आएगा, कुछ बाज चाल है। हिंदी गलत लिखी है, हिंदी सही कर लेना, ठीक है। और सभी चील पक्षी हैं, तो ये क्या हो जाएगा? सम ईगल्स, कुछ बाज क्या हो जाएंगे?
चाल यानी कि चील, चील चाल नहीं है, चील है, काइट, ठीक है। और उसके बाद कह रहा है सारी किट्स, सारी किट्स क्या हैं, बर्ड हैं। ये बनेगा डायग्राम, ध्यान देना, हिंदी और इंग्लिश में गलत हो गया है। कुछ पक्षी बाज हैं, some birds are eagle, some birds are eagle, तो बिल्कुल सही, पहला सही होगा। दूसरा पढ़ते हैं, कुछ बाज पक्षी हैं, some eagles are bird, some eagles are bird, तो ये भी सही होगा। तो आंसर क्या हो गया, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, आंसर हो गया A, both one and two are true. ध्यान से देखो, बोथ फॉलो होगा। आप मैकेनिकल से हो, बहुत अच्छी बात है, शानदार, है ना। तो आप लोगों की टेक्निकल क्लासेस भी चल रही हैं, आप उनको भी साथ-साथ लेते चले। अगर आप सोचे बैठे हो कि हम सीबीटी टू की तैयारी डायरेक्ट कर लेंगे पेपर देने के बाद, तो नहीं हो पाएगी, आपको अभी से करनी पड़ेगी तैयारी सीबीटी वन सीबीटी टू एक साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जल्दी से। सिराज अख्तर, आप भी जेई की तैयारी कर रहे हैं, हाँ तो ध्यान देना मेरी बात का। आप भी विशाल जी जेई की तैयारी कर रहे हैं, तो इस चीज का ध्यान रखना, आपको टेक्निकल की तैयारी अभी से करनी चली पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जल्दी से। आप सिविल से हो प्रीमा मालिक, बहुत अच्छी बात भाई। मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स सभी ब्रांचेस यहाँ पर अवेलेबल हैं, क्या बात, शानदार। तो आपके सभी बैच चल रहे हैं, है ना। मैकेनिकल का शाम को चलता है सात बजे, सिविल का शाम को चार बजे, और इलेक्ट्रिकल का दोपहर बारह बजे, इलेक्ट्रॉनिक्स का दोपहर एक बजे। तो वो आप टेक्निकल बैचेस भी लीजिए अभी हाथों हाथ, वरना काम नहीं चलेगा। मैकेनिकल की क्लास शाम चार बजे चलती है, रुक के जाना, एंड में बताऊंगा बिल्कुल। अब इसका आंसर करो तो इमेज किस तरह से घूम रही है, कुछ ऐसे सर्किल आएगा और ऊपर जैसे हुआ तो इधर वाली इमेज इधर चली गई, तो इधर वाली इमेज इस बार इधर आ जाएगी, ये भरी हुई आएगी ब्लैक कलर से। और ऐसा किस में हो रहा है, ऐसा हो रहा है ऑप्शन नंबर ए में। ऑप्शन ए में आपका आंसर आ रहा है, करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जल्दी से। हाँ, इलेक्ट्रिकल की क्लास भी चलती है, इलेक्ट्रॉनिक्स की भी चलती है, मैकेनिकल भी चलता है और सिविल भी चलता है, सारी क्लासेस चलती हैं भाई टेक्निकल की। आप लोगों को अभी तक यही नहीं पता था, ऐसा कैसे हो सकता है? अभी बताऊंगा आपको, सारा टाइम टेबल बता दूंगा टेक्निकल का, फिक्र मत करो बिल्कुल भी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, राजकिशोर, बिल्कुल यार केशव जी क्लासेस चल रही हैं सिविल की, जो जेई के लिए चल रही हैं आपकी शाम चार बजे से। इस क्वेश्चन का आंसर करो जल्दी से। अरे कोई बात नहीं आकाश यार, करने दे जो कर रहा है। Dhoni is a good batsman, Dhoni क्या है? एक अच्छा बल्लेबाज है। फिर कह रहा है बैट्समैन आर स्मार्ट। अब मेरी एक बात सुन लो, ये क्वेश्चन कहाँ का है? Statement are true and decide which are the conclusions are, ठीक है, स्टेटमेंट पूर्णतः सत्य है, कंक्लूजन आपको डिसाइड करने हैं। उसने कहा धोनी क्या है, एक अच्छा बल्लेबाज है, और बल्लेबाज क्या होते हैं? स्मार्ट होते हैं। तो all smart people are batsman, ऐसा तो नहीं है। देखो कौन, ये बनाना आपको ऐसे ही पड़ेगा। धोनी, धोनी क्या है? बल्लेबाज, बैट्समैन। धोनी क्या है? बल्लेबाज। और कह रहा है बैट्समैन आर स्मार्ट, सभी बैट्समैन क्या है? स्मार्ट है। सभी बैट्समैन क्या है? स्मार्ट है। पहला क्या बोला उसने? पहला बोला all smart people are batsman, तो सारे स्मार्ट पीपल बैट्समैन नहीं होते हैं, कुछ स्मार्ट स्मार्ट पीपल टीचर्स भी होते हैं, कुछ स्मार्ट पीपल आपके एडिटर भी होते हैं, है ना। तो इस तरह से दूसरी चीज, धोनी इज स्मार्ट, हाँ धोनी स्मार्ट होगा क्योंकि धोनी क्या है, अंदर इसके आ रहा है, तो धोनी इज स्मार्ट होगा, तो केवल दूसरा सही है, केवल दूसरा सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जल्दी से। अरे एसबीआई पीओ की परेशानी मत लो यार, आने दो NOTIFICATION, है ना। तुम अभी जो मिल रहा है जहां से मिल रहा है लेते रहो, एक बार NOTIFICATION आने दो ना, गर्दा काट देना एसबीआई पीओ के लिए तो बात है। exampur जब उतरेगा ना बैंकिंग में तो धमाल मचा करके ही उतरेगा, फिक्र मत करो बिल्कुल भी। कीर्ति गुप्ता जी बिल्कुल आपको सब कुछ कराया जाएगा, फिक्र मत करो, इसका आंसर करो। अनुज का भी नाम लो सर, अनुज का नाम भी ले लिया यार। बिल्कुल नमिता जी आप कर सकते हैं सिक्स पी एम क्लासेस, इसका आंसर करें। सी एच एस एल के लिए है बेटा, C H S L C G L के लिए अगर आपको क्लास करनी है तो वो शाम छः बजे चलती है। रेलवे की ntpc की क्लास सुबह दस बजे चलती है, है ना। जल्दी से इसका आंसर करो। हाँ बिल्कुल आई ए एस पी सी एस के लिए आप मास्टर क्लासेस ले सकते हैं। जल्दी से इसका आंसर करिए। क्या कह रहा है? सम एंजल्स आर गॉड, कुछ एंजल्स क्या है? गॉड है, कुछ एंजल्स गॉड है। फिर कह रहा है all living being are God, थोड़ा सा गॉड को थोड़ा सा बड़ा बनाना पड़ेगा।
कह रहा है, फिर क्या कह रहा है? All living beings are God, तो लिविंग बीइंग यहाँ आ जाएँगे, लिविंग बीइंग यहाँ आ जाएँगे। पहला पढ़ो, क्या कह रहा है? Some angels are living being, some angels are living being, बिल्कुल नहीं है। दूसरा पढ़ते हैं, दूसरा कह रहा है some living beings are angel, तो वो भी गलत, वो भी गलत। क्या ऑप्शन में आइदर दिया है? ऑप्शन में आइदर नहीं दिया ना, और जब ऑप्शन में आइदर नहीं दिया तो आंसर क्या हो जाएगा? दोनों गलत, यानी कि option number A neither one nor two, neither one nor two आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जल्दी से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, both are wrong, both are wrong. ठीक है सतीश, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिए। अरे ग्रुप डी के लिए भी यही है, ntpc का और ग्रुप डी का सिलेबस तो सेम है यार, कैसी बात कर रहे हो? ntpc का और ग्रुप डी का सिलेबस सेम है। अच्छा एक बात बताओ, जो ntpc का फॉर्म भर रहा है वो ग्रुप डी का भी फॉर्म भर रहा है, तो क्या पेपर अलग होगा? पेपर तो सेम ही होगा, सही है ना? नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करो जल्दी से। आपको बताना है M A, M A space दिया गया और एक टी, चार ऑप्शन है, आपको अल्फाबेट फॉर्म करना है। इसमें भी वोकेबलरी काम आएगी, इसीलिए आपसे कहा जाता है बार-बार कि वोकेबलरी इंग्लिश की क्लासेस जरूर देखा करो। अगर आपको वर्ड दिख रहे हैं, पहला ऑप्शन है ओ, क्या एम ए ओ टी कोई वर्ड होता है? नहीं होता। दूसरा ऑप्शन है B R, M A R T, तो ये वर्ड होता है ना मार्ट। मार्ट क्या होता है? जैसे कहते हैं ना जो जहां पर सारी चीजें एक साथ मिल जाती हैं उसको मार्ट कहा जाता है। बाजार जो होता है ना आपका मार्केट, उसको क्या बोलते हैं? मार्ट बोलते हैं, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो अब जल्दी से। आरआरबी जेई के लिए भी है क्लासेस, सभी के लिए है भाई, फिक्र मत करो यार। आप टाइम टेबल देख लो ना एक बार, vivek sir ने टाइम टेबल उस दिन एक्सप्लेन किया था, वो टाइम टेबल देख लो, मजा आ जाएगा, है ना। जल्दी से एक बार सभी लोग लाइक कर दीजिएगा। विशाल मेगा मार्ट बिल्कुल ठीक, ऐसे ही विशाल मेगा मार्ट है ना, यही मार्ट है। वो बोथ रॉन्ग इसलिए होंगे क्योंकि कोई भी चीज डेफिनेट नहीं बनी है। आप ना सुबह जो प्रियल मैम आपको जब कराएँगी ntpc की रीजनिंग में सिलोगिज्म, तब पढ़ लेना, जिसको डाउट होगा वहां क्लियर हो जाएगा। नमिता जी साइंस ले डूबा, कोई बात नहीं।
बिल्कुल यार, बायो की क्लास तो बहुत जबरदस्त होती है, अमृता मैम लेती है यार उस क्लास को दो, वो सबसे जबरदस्त क्लास होगी साइंस के लिए, आपकी बायो के लिए। पूरे यूट्यूब पे इससे अच्छी बायो नहीं मिलने की आपको। इसका आंसर करो, what is the angle between the two ends of a clock when the time shows 8 PM। देखो एक ट्रिक लिखवा रहा हूं, या ट्रिक नहीं, आप फॉर्मूला क्या हो उसको, मैं ट्रिक नहीं बोलूंगा, मैं फॉर्मूला कहूंगा। ये फॉर्मूला लिख लीजिए, ये आपके काम आएगा। एंगल, एंगल दो प्रकार के होते हैं, वो भी बताऊंगा। आपका आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर डी और बी, तो एक ही आंसर होगा बी या डी में से, दोनों तो नहीं हो सकते। तो देखो आवर इंटू तीस माइनस ग्यारह बटे दो इंटू मिनट, ये फॉर्मूला याद रखना, घंटे इंटू तीस माइनस ग्यारह बटे दो गुणा मिनट, ये फॉर्मूला आपने याद रखना है, ठीक है। अब होता क्या है समझ लो, एंगल दो प्रकार के होते हैं, एक इंटीरियर, एक इंटीरियर और एक एक्सटीरियर, एक इंटीरियर और एक एक्सटीरियर। ये होता है बाहरी कोण, ये होता है बाहरी कोण और ये होता है आंतरिक कोण, आंतरिक, ठीक है ना। ये 180 से कम होता है और ये 180 से ज्यादा होता है। तो जैसा अभी आपको टाइम दिया गया 8 बजे, आपको टाइम दिया गया 8 बजे 8 पीएम, तो यहाँ पर आवर कितने, 8, आवर कितने दिए आपको, 8 दिए हैं, ठीक है। तो आवर की मल्टी एंगल निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, एंगल निकालने के लिए आवर की गुणा कर दो, आवर की गुणा करनी है 30 से, तो यानी कि 8 इंटू तीस माइनस, ये तो डबल जीरो है, तो डबल जीरो की गुणा ग्यारह बटे दो से, अगर जीरो की गुणा करोगे कुछ बचेगा नहीं, तो आठ तिया चौबीस, दो सौ चालीस डिग्री। क्या ये आंसर है? क्या 240 डिग्री आंसर है? तो नहीं है आंसर। क्यों? जब भी वो बात करेगा एंगल की तो वो पूछेगा इंटीरियर, जब तक वो एक्सटीरियर ना लिख दे, जब तक वो बाहरी कोण ना लिख दे, तो आंतरिक कोण आपका 180 से कम होना चाहिए। अगर ये 180 से ज्यादा आता है तो आपको, जब ये 180 से ज्यादा आए, जब 180 से ज्यादा आए तो 360 में से घटा दो, 360 में से 240 घटाया तो आंसर आया 120 डिग्री। क्लियर हुई बात सभी को, है ना? सही है, सबको क्लियर हो गया? स्क्रीन क्लियर कर दो सर। अबे सही है ना, क्लियर हो गया?
भाई चलो ठीक है ना साथियों, तो आज के लिए जो Questions थे हमारे वो इतने ही थे। किसी को कोई डाउट हो तो जल्दी से पूछो, बात करनी हो किसी को एक दो मिनट तो बता दो जल्दी से। हाँ बिल्कुल। अच्छा आपको टेक्निकल का टाइम बताना था तो एक मिनट टेक्निकल का टाइम सुन लीजिए। टेक्निकल का टाइम इलेक्ट्रिकल का जो है वो 12 बजे दोपहर में, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स का जो है वो दोपहर में 1 बजे, उसके बाद आपका मैकेनिकल का जो है वो शाम को 7 बजे, शाम 7, और सिविल का जो है वो दोपहर 4 बजे। ये टाइम आपके टेक्निकल के हैं, नोट कर लीजिएगा जिसको भी डाउट हो टेक्निकल के टाइम में। ठीक है, सब क्लियर? तो भाई सब क्लियर है तो एक बार लाइक तो कर ही दो जल्दी से। लेखपाल के लिए अभी आप UPSSSC का बैच लीजिए, फिर उसके बाद उसका नया बैच लाया जाएगा। ठीक है साथियों, तो आप सभी को मेरी तरफ से गुड नाइट। टेस्ट सीरीज भी आपकी लॉन्च होने वाली है। ठीक है, सचिन सर को नींद आ रही है। अब अगर मैंने आपके साथ एक दो मिनट और बिताए तो सचिन सर सो जाएंगे और ये क्लासेस मुझे खुद से एंड करनी पड़ेगी। तो इस क्लासेस को अब हम यहीं एंड करते हैं, कल मुलाकात होगी, तब तक के लिए है ना शुभरात्रि, गुड नाइट। मजा आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और एक बार जोर से बोलते हुए जाइएगा, जय हिंद जय भारत, और सब्सक्राइब करते रहिएगा।